नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Harender yadav एक बार फिर से लेकर आ गया हूँ वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपको Board exams में देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है prove that under root two plus three upon root two is an irrational number. तो दोस्तों आइए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, लेट करेंगे, let under root two plus three by root two is a rational number. इसको रेशनल नंबर हम लेट कर लेंगे दोस्तों। दोस्तों हमें पता है यदि ये रेशनल नंबर है तो इसको हम p बाई क्यू की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो इसको हम इक्वल कर लेंगे p अपॉन क्यू के, where p and q are integer and q not equal to zero. दोस्तों उसके बाद में हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको सोल्व कर लेंगे, यानी कि इसका एलसीएम लेंगे तो अंडर रूट टू आएगा और इसको अंडर रूट टू को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू बन जाएगा, two plus three is equal to आ जाएगा पी अपॉन क्यू के। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से ये बन गया five upon root two is equal to P upon Q. यहाँ से हम अंडर रूट टू की वैल्यू निकाल लेंगे तो यहाँ से निकल गया under root two is equal to five Q upon P के इक्वल। दोस्तों यहाँ से हमने इसको रेशनल नंबर लेट किया था तो हम कह सकते हैं so five Q upon P is a rational number since यदि ये रेशनल नंबर था तो यहाँ से अंडर रूट टू भी क्या हो जाएगा, under root two is also a rational number, but we know that, पर हमें पता है दोस्तों under root two is an irrational number, so it is contradiction and our supposition is wrong. तो दोस्तों हमने लेट किया था कि ये ये जो है रेशनल नंबर है, लेकिन यहाँ पे ये क्या हुआ था, अंडर रूट टू क्या है, वो इरेशनल नंबर है, सो इट इज कॉन्ट्राडिक्शन। ये हमारा गलत हो गया है, हमारा सपोज किया हुआ, और ये क्या हो गया, so we can say that Under root two plus three by root two is an irrational number. तो दोस्तों यहाँ से हमने प्रूव कर दिया है। मैं आशा करता हूँ आप लोगों के समझ में भी आया होगा। दोस्तों यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।